मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सेगमेंट शकुन अपशकुन, और उसके अंतर्गत आज हम जिस विषय पर बात करेंगे वो विषय है टूटते तारे देखने से क्या मुराद पूरी होती है, जाने क्या कहता है शकुन शास्त्र। टूटते तारे, बचपन में मुझे भी इतना याद है कि हाँ, हमने भी छत पर जाकर टूटते तारे देख करके हाथ जोड़कर कुछ विशेष मांगी थी, क्या पूरी हुई? देखिए, फिल्मी वे है ये, है ना, और इस फिल्मी वे के पीछे भी, फिल्मी तरीके के पीछे भी कई तरीके की मिस्ट्रीज इन्वॉल्व है। और मैं यूं कहूं कि इसके पीछे बहुत सारी भूमिका मीडिया ने बनाई है या मूवीज़ ने बनाई है। आपने भी कभी ना कभी बचपन में टूटते हुए तारे को तो देखा ही होगा और देखकर मांगा ज़रूर कुछ होगा। दरअसल मैं आपको बता दूं, ये कोई तारा नहीं टूटता है, परंतु ये एक उल्का पिंड है। तारे की साइज़ तो सूर्य के बराबर होती है, सूर्य बहुत छोटा तारा है, तो तारा कैसे टूटेगा? और ये जो टूटता हुआ दिखाई देता है ये बेसिकली उल्का पिंड है, ये तारा नहीं है। उल्कापिंड छोटे-छोटे पत्थर और मेटेलिक बॉडी होते हैं, ये अंतरिक्ष में घूमते रहते हैं। उल्कापिंड भी एस्ट्रॉइड की तरह ही होते हैं। ये ज़्यादातर अपने कॉमेट यानी कि पुच्छल तारा या एस्ट्रॉइड से अलग हो जाते हैं और कुछ अन्य ग्रहों के अवशेषों के रूप में अंतरिक्ष में घूमते रहते हैं। अंतरिक्ष में घूमते घूमते जब उल्कापिंड धरती के वायुमंडल के करीब पहुंच जाते हैं या उन धरती के वायुमंडल में पहुंच जाते हैं तो उनकी गति जो होती है वो बहत्तर हज़ार किलोमीटर या उससे अधिक हो जाती है। इतनी तेज़ गति से धरती के वायुमंडल में पहुंचने से घर्षण के कारण, फ्रिक्शन के कारण उनमें आग लग जाती है, जिसकी वजह से ये चमक उठते हैं और टूटते हुए तारे कहलाते हैं। देश विदेश में तारों से संबंधित विभिन्न शकुन अपशकुन भी बताए गए हैं और ऐसे प्रचलित हैं। तारों के टूटने के विषय में दो बड़ी मान्यताएं हैं। एक तो है पाश्चात्य मत, जिसे हम कहते हैं वेस्टर्न थॉट प्रोसेस, और दूसरा जो है वो है भारतीय मत, ईस्टर्न थॉट प्रोसेस, यानी कि शकुन शास्त्र। अब आपको बता दूं कि पाश्चात्य मत इसे बहुत शुभ मानता है, जबकि भारतीय मत इसे अपशकुन मानता है। कई जगह इसको शकुन भी है, कई जगह इसको अपशकुन भी मानता है।
आइए इस बारे में ज़्यादा जानते हैं। सबसे पहले पाश्चात्य मत की बात करेंगे। देखिए, पाश्चात्य मत के अनुसार उल्का पिंड को स्वर्ग का देवदूत माना गया है। इसी कारण से इसे एंजल या हेवनली बॉडी कहते हैं। हेवनली मतलब स्वर्ग से। पाश्चात्य मत के अनुसार तारा टूटता दिखाई देने पर मन की मुराद पूरी होती है, अगर आप विश मांग लो तो। लेकिन अब बात करेंगे भारतीय मत क्या कहता है, भारतीय शकुन शास्त्र क्या कहता है। देखिए, शकुन शास्त्र के अनुसार टूटता तारा पैसों की तरफ इशारा करता है। तारा टूटना यानी उल्कापात होना शुभ और अशुभ दोनों माना गया है। शकुन शास्त्र के अनुसार तारों का टूटना देश के लिए अशुभ संकेत माना जाता है। तारों का टूटना निकट भविष्य में अशुभ समाचार मिलने का संकेत माना गया है। कामकाज करते समय अगर तारा टूटता हुआ दिखाई दे जाए तो कामकाज में असफलता का सामना करना पड़ता है। अब आपको बताते हैं हफ्ते के सात दिन में अगर किसी भी दिन आप तारा टूटता हुआ दिखाई देते हैं तो उसका फल क्या है और शकुन शास्त्र क्या कहता है इस बारे में। देखिए, सोमवार को कोई तारा टूटता दिखाई देने पर काम को लेकर सावधान हो जाए, नहीं तो पैसों से संबंधित काम बिगड़ जाता है। मंगलवार को कोई तारा टूटता हुआ दिखाई देने पर पैसों से संबंधित काम में विवाद होने के योग बनते हैं। बुधवार को कोई तारा टूटता हुआ दिखाई देने पर कारोबार में फायदा होता है और ऐसे में पैसों से संबंधित बड़े निर्णय लेने चाहिए आपको। गुरुवार को कोई तारा टूटता हुआ दिखाई देता है तो ऐसे में पैसों से संबंधित कुछ खास फायदा तो नहीं होता, परंतु कुछ नुकसान भी नहीं होता। शुक्रवार को कोई तारा टूटता हुआ दिखाई देने पर समझ लें अचानक पैसा मिलने वाला है। शनिवार को कोई तारा टूटता हुआ दिखाई देने पर व्यवसाय में नए लोगों से पैसा मिलेगा, ऐसी मान्यता है। और रविवार को कोई तारा टूटता हुआ दिखाई देने पर पैसों का नुकसान होता है, ऐसे में पैसों से संबंधित जोखिम लेने से बचना चाहिए। तो दोस्तों, हमने ये देखा, आज हमने ये जाना कि शकुन शास्त्र क्या कहता है तारे टूटने को लेकर। तो आप भी कमेंट करके ज़रूर ये बताइए कि तारे का टूटना शुभ है या अशुभ। आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे स्पेशल सेगमेंट में फिर मुलाकात होगी एक नए विषय को लेकर। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।